इस video में मैं आपको बताऊंगा itel mobile में Flipmute सेटिंग क्या है और इस सेटिंग को कैसे ऑन करते हैं और इसे ऑन करने से क्या होता है। तो इस video में आपको यही बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। तो friends, मैं आपको बता दूं itel mobile में flip mute setting itel mobile का एक बहुत ही बढ़िया फीचर है। अब मैं आपको बताता हूँ ये सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा, कैसे ऑन कर सकते हैं और इसे ऑन करने से क्या होता है। तो friends, itel mobile में ये सेटिंग ऑन करने के लिए सबसे पहले आप itel mobile का सेटिंग्स को आप ओपन करिए। जैसे मैं सेटिंग्स ओपन कर लिया और उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे करिए और नीचे करिए और नीचे करिए और उसके बाद यहाँ आई स्मार्ट का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ आई स्मार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आपको Flipmute का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करिए तो देख सकते हैं अभी ऑफ है। आप यहाँ पर क्लिक करके Flipmute सेटिंग को ऑन कर सकते हैं। जैसे अब मैं ऑन कर दिया तो इस तरह से आप ऑन कर सकते हैं। और ऑन करने से होगा क्या, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ भी है flip phone to mute incoming calls. मतलब कि अगर जो आपने ये सेटिंग को ऑन कर दिए हैं और उसके बाद आपका मोबाइल पर कोई भी इनकमिंग कॉल आता है और उस टाइम आप फ्लिप करके इनकमिंग कॉल को म्यूट करना चाहते हैं, मतलब साइलेंट करना चाहते हैं, तो वो आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये सेटिंग आप ऑन कर दिए हैं और आपका मोबाइल पर कोई कॉल आया है और उसको आप म्यूट करना चाहते हैं इनकमिंग कॉल को, तो आप मोबाइल को उल्टा करके समतल जगह पे रख दीजिए, कहीं टेबल या फिर ज़मीन पर या किसी भी समतल जगह पर आप रख देंगे तो आपका इनकमिंग कॉल जो है वो म्यूट हो जाएगा। जैसे देख सकते हैं किस तरह से रखना है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर डेमो दिखा रहा है। इस तरह से करेंगे तो आपका इनकमिंग कॉल म्यूट हो जाएगा। तो इस सेटिंग से यही होता है।